दोस्तों, उमरान मलिक के बाद अब जम्मू कश्मीर के बल्लेबाज ने मचाया कोहराम, जड़ा तूफानी शतक। आपको बता दें, umran malik ने आईपीएल 2022 में अपनी तेज तेज गेंदबाजी से सभी को प्रभावित किया है। इसके बाद जम्मू कश्मीर के इस गेंदबाज को टीम इंडिया से खेलने का मौका भी मिला है। पिछले दिनों उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज में वनडे डेब्यू किया। अब यही के एक बल्लेबाज ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी का ध्यान खींचा है। आपको बता दें, list A tournament Vijay Hazare trophy के क्वार्टर फाइनल के मुकाबले खेले जा रहे हैं। एक मैच में जम्मू कश्मीर का मुकाबला असम से हो रहा है। ओपनर बल्लेबाज shubham khajuriya ने शतक लगाकर टीम को बड़े स्कोर तक पहुंचा दिया है। अहमदाबाद में खेले जा रहे मुकाबले में असम ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। शुभम और विव्रांत शर्मा ने जम्मू कश्मीर को बेहतरीन शुरुआत दिलाई। दोनों ने पहले विकेट के लिए बहत्तर रन जोड़े। विव्रांत उनतालीस गेंद पर चौंतीस रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद shubham khajuriya ने हीनन नजीर के साथ शतकीय साझेदारी कर स्कोर को 200 रन के पार पहुंचाया। शुभम ने तिहत्तर गेंद पर शतक पूरा किया। अंत में वो चौरासी गेंद पर 120 रन बनाकर आउट हुए। आठ चौके और आठ छक्के उन्होंने इससे पहले जड़ दिए थे। आपको बता दें, 27 साल के शुभम ने लगातार पांचवी पारी में 50 से अधिक का स्कोर बनाया है। इस कारण जम्मू कश्मीर की टीम पहली बार क्वार्टर फाइनल में पहुंचने में सफल रही है। इससे पहले उन्होंने पंजाब के खिलाफ बहत्तर, उड़ीसा उड़ीसा के खिलाफ अठहत्तर, उत्तराखंड के खिलाफ इकहत्तर और केरल के खिलाफ प्री क्वार्टर फाइनल में छिहत्तर रन बनाए थे। उनका लिस्ट ए का रिकॉर्ड बेहतरीन है। इस मुकाबले से पहले तक शुभम ने सत्तावन मैच में इकतीस की औसत से सत्रह सौ उनसठ रन बनाए थे, तीन शतक और ग्यारह अर्धशतक लगाए थे। एक सौ सत्ताईस उनका बेस्ट स्कोर रहा है। वे फर्स्ट क्लास क्रिकेट में जम्मू कश्मीर की ओर से खेलते हुए इक्यावन मैच में तैंतीस की औसत से तीन हज़ार एक रन बना चुके हैं, पाँच शतक और उन्नीस अर्धशतक लगा चुके हैं। एक सौ अड़तीस उनका बेस्ट बेस्ट स्कोर है। क्वार्टर फाइनल में समाचार लिखे जाने तक जम्मू कश्मीर ने 40 ओवर में चार विकेट पर 245 रन बनाए हैं। ऐसे में उनके बल्लेबाज स्कोर को 300 रन के पार ले जाना चाहेंगे।